Hi everyone, welcome back to my channel once again. This is Gaurav. Bank Nifty में आज मोमेंटम ठीक ठाक थी। अगर देखोगे तो फर्स्ट 15 मिनट कैंडल के ब्रेकडाउन के बाद मार्केट नीचे की तरफ ही रही है। ऑप्शन सेलर्स के भी पैसे बने हैं और ऑप्शन बायर्स के भी पैसे बने हैं, but not the good one. बड़ा सेलिंग में मजा आ गया। तो जैसा कि मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था कि अगर इस लेवल का ब्रेकडाउन होता है, we do not need a consolidation here. हमें यहाँ पे कंसोलिडेशन की ज़रूरत नहीं थी। अगर डायरेक्टली ब्रेकडाउन भी होता है तो हम लोग उस ब्रेकडाउन पे ट्रेड प्लान करेंगे, एंट्री लेंगे। और देखो क्या हुआ, इस कैंडल से इस लेवल का ब्रेकडाउन हुआ है और उसके बाद देखो मार्केट कंटिन्यूसली नीचे की तरफ ही रही है। ऑल्दो ये थोड़ी सी वॉलेटिलिटी रेंज थी, बायर्स के लिए थोड़ी दिक्कत क्रिएट कर रहे थे। ट्रेलिंग एसएल ऑप्शन बायर की हिट हुई होगी नो डाउट, यहाँ पर चांसेस थी कि ट्रेलिंग एसएल हिट हो गई होगी, लेकिन जो ऑप्शन सेल किए थे आज उन्हें एक अच्छा खासा यहाँ पर प्रीमियम खाने को मिला। Because देखोगे मोमेंटम आई है मार्केट में, बट यहाँ पर जो कंसोलिडेशन हो गया आज, ये थोड़ी सी ऑप्शन बायर्स के लिए थोड़ी दिक्कत हो गई इसमें। अगर मार्केट यहाँ से पुल बैक लेके दिन कंटिन्यू करता तब यहाँ से एक अच्छी मोमेंटम आने की चांसेस थी। देखो इस कंसोलिडेशन के पीछे का रीज़न क्या है। यहाँ पर जब सेलिंग आई इस जगह से शार्प सेलिंग आई है, डायरेक्टली मार्केट ओपन होते के साथ सेलिंग आई है मार्केट में, नो डाउट। बट यहाँ पर जितने भी ऑर्डर्स थे ना और भी सेलर्स के पेंडिंग पड़े होंगे, और यहाँ पर भी डायरेक्टली मार्केट यहाँ से नीचे आ गई। Because देखोगे कि यहाँ मार्केट ने पुल बैक लिया ही नहीं। पुल बैक लेने के बाद अगर मार्केट दिन इस लेवल का ब्रेकडाउन करता तो मोमेंटम फास्ट होती, because जो पेंडिंग ऑर्डर होंगे इस रेंज में वो फिल हो जाते। Because इस कैंडल पर जो लगातार फॉलिंग आई है ना, इसके कारण क्या हुआ कि ऑर्डर्स बहुत सारे पेंडिंग रह गए होंगे और मार्केट ने एक रिट्रेसमेंट भी नहीं लिया, डायरेक्टली मार्केट नीचे की तरफ मूव करता गया, जिससे क्या हुआ कि पेंडिंग ऑर्डर्स रह गए और मोमेंटम हमें अच्छी खासी नहीं मिली है। यही मार्केट यहाँ ब्रेकडाउन करने के बाद रिट्रेस लेता, then नीचे आता, तब ये जो मोमेंटम होती काफ़ी बेहतरीन होती। Because seller तो सेल करने के लिए इंटरेस्टेड है नो डाउट, because देखो यहाँ से भी सेलिंग आई है मार्केट में, और समझो कि अगर इन्हीं सेलर को यहाँ प्राइस मिल जाती तो ये और तेजी से हाई क्वांटिटी से सेल करते, तो मोमेंटम और तेज आती मार्केट में, तब तो पुट बायर्स के मजे हो जाते। सो एनी which ways जिन्होंने सेलिंग की है उन्हें उनका पैसा बना है, बायर्स के भी पैसे बने हैं, ट्रेलिंग एसएल हिट हुए होंगे। मार्केट लगभग एवरेज ही रहा आज। तो चलिए कल के प्लान देख लेते हैं। तो उसके लिए पहले चलते हैं हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर, कि डेली टाइम फ्रेम पर बैंक निफ्टी कर क्या रही है, पैटर्न क्या बना रही है। यहाँ अगर देखोगे आप, देखो क्या हुआ है मार्केट में, फॉल आया, रिट्रेसमेंट लिया, कंटिन्यू कर रहा है इसको। हमें लगा कि इस ग्रीन कैंडल से कल मार्केट रिवर्स कर जाएगा, बट अगेन आज इस रेड कैंडल से हमें ये पता चला कि मार्केट बियरिशनेस शो कर रहा है। अगर मार्केट बियरिश नहीं होता तो ये आज की कैंडल क्लोजिंग स्ट्रांग नहीं होती। छोटी सी विक बनी है नीचे साइड में। इस रिजेक्शन को देखो और आज की रिजेक्शन को देखो, इसके कंपैरिजन में इसी लेवल पर रिजेक्शन सब कम है। That showing that seller is more confident for selling down side. तो हमारे पास क्या लेवल्स है, तो जिन्हें शॉर्ट टर्म के लिए सेलिंग करना है तो वो आप इस लेवल के नीचे के बाद आप सेलिंग कर सकते हो। ये जब लेवल का ब्रेकडाउन हो जाएगा, रिटेस्ट दे देगा मार्केट, देन जब कंटिन्यू करने लगेगा तब आप सेल कर सकते हो शॉर्ट टर्म के लिए, क्योंकि तब मार्केट में एक शॉर्ट टर्म के लिए फॉल आएगी। कहाँ तक आएगी वो कह नहीं सकते, but as per the technical analysis जितनी हाइट ये है ब्रेकडाउन के बाद इतनी ही हाइट नीचे की तरफ हमारी टारगेट रहेगी for short term on selling point of view. तो डेली टाइम फ्रेम पे हमने देख लिया। Now let's move on to the one hour time frame. यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, अगर देखोगे आप यहाँ से कि मार्केट ने एक यहाँ पर ट्रेंड लाइन बनाया हुआ है, ठीक है, और सेम मार्केट ने एक यहाँ से भी इसी लेवल के आसपास से एक और ट्रेंड लाइन क्रिएट किया हुआ है, और नीचे के साइड से हमारे पास एक सपोर्ट लेवल है, ये रहा। तो मैं यही कह रहा हूँ कि अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होकर या फिर गैप डाउन ओपन होता है और इस जगह पे कंसोलिडेट करके देन 15 मिनट की कैंडल क्लोजिंग हमें मिल जाती है, तो हम लोग अगले पल ब्रेकडाउन प्लान कर सकते हैं। और अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर स्ट्रेट लाइन पे आता है और यहाँ पर बेयरिश पैटर्न बनाता है 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर, बिकॉज देख लो ये 1 आवर की चार्ट है, तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर यहाँ बेयरिश पैटर्न बनाता है तो हम लोग यहाँ से प्लान करेंगे सेलिंग के लिए, और आज का डे लो हमारा होगा टारगेट। और फिर मार्केट अगर नीचे आकर इस जगह पे कंसोलिडेट करके ब्रेकडाउन करता है, देन हम लोग ब्रेकडाउन प्लान करेंगे नीचे के साइड में। बट अगर हमने यहाँ जो एंट्री प्लान की है इसे हम लोग डे लो पर बुक करेंगे। आज का जो डे लो है यहाँ पर हम लोग बुक कर लेंगे। उसके बाद ब्रेकडाउन देगा नीचे की तरफ कंसोलिडेट करके, फिर अगेन हम लोग नया एंट्री प्लान करेंगे। और हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना कि अगर मार्केट यहाँ पर फ्लैट ओपन होकर आज के डे लो के आसपास कंसोलिडेट कर रहा है, देन यहाँ ब्रेकडाउन कर रहा है, तो इस ब्रेकडाउन पे ट्रेड मत लेना, ट्रैप हो जाओगे। बिकॉज देख रहे हो यहाँ पर ये सपोर्ट लेवल है, यहाँ से मार्केट ने एक अच्छा खासा अपसाइड मूव दिया है, तो चांसेस है कि यहाँ पर अगर कंसोलिडेट होगा तो सेलर को यहाँ पर ट्रैप करने की कोशिश की जाएगी। और जनरली सेलर ट्रैप नहीं होते हैं, ट्रैप होते हैं बिगिनर्स और रिटेलर्स, बिग प्लेयर्स ही ये price action बनाते हैं। तो जब तक प्राइस इस जगह पर आकर, ये जो बॉक्स मैंने बनाई है इस पे लेवल पे अगर कंसोलिडेट करके अगर तब ब्रेकडाउन देता है तो ही हम लोग प्लान करेंगे। और अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है तो इस पे आप फर्स्ट 5 मिनट कैंडल जो आप ब्रेकआउट प्लान करते हो उस पर प्लान मत करना, rather than planning reversal from this level. अगर इसी लेवल के आसपास से Reversal पैटर्न बनाता है 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर या बेरिश कैंडल बनाता है तो वहां से Reversal प्लान कर सकते हो क्लोजिंग का, आज के क्लोजिंग तक का, या फिर डे लो तक का टारगेट रहेगा। और सपोज अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है और इस लेवल का ब्रेकडाउन करता है तो फिर हमें कंफर्मेशन लेना पड़ जाएगा कि यहाँ पर सेलर इंटरेस्टेड है कि नहीं नीचे की तरफ सेल करने के लिए।
बिकॉज डायरेक्टली सेलिंग आना पॉसिबल नहीं है, market need to consolidate here then give a breakdown, तो हमें कंफर्मेशन मिल जाएगी कि यहाँ पे बायर्स के ऑर्डर फिल्स हो चुके हैं, सेलर ने बायर्स के पूरे ऑर्डर को एब्जॉर्व करके ब्रेकडाउन दिया है, तब यहाँ से मोमेंटम आएगी। अदरवाइज फिर क्या होगा कि मार्केट यहाँ पर स्लोली मूव करेगी और वॉलेटिलिटी फिर मार्केट में रहेगी डाउन साइड भी, तो सेलर्स के लिए तो बढ़िया रहेगा बट ऑप्शंस बायर फंस जाएंगे। एंड आई होप कि अगर आपने कल का वीडियो देखा होगा तो आज आपकी थोड़ी सी प्रॉफिट ज़रूर बनी होगी, बिकॉज हमने कल ही कहा था कि इस ब्रेकडाउन पे आप एंट्री ले सकते हो without any type of confirmation. तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आई है तो वीडियो को डिसलाइक कर देना। There will be no issue. So that's all for a day. Have a good day. Jai Hind. Thank you.